आदाब, आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ। मैं रेणु भट्ट, आप देख रहे हैं PMeVIDYA channel, channel number 9 और NCERT का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। हम अपने सभी तलबा तालिबात को बता दें और नाज़रीन को बता दें कि इस सेशन में हम बात करने वाले हैं उर्दू के नवी जमात के तलबा के लिए। एक नज़्म पर हम आज बात करेंगे और ये नज़्म है Aik Aarzoo, और इस पर आपको मालूमात फ़राहम कराने के लिए इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे माहिर, आप हैं प्रोफेसर मोहम्मद मुअज़्ज़मुद्दीन, आप department of education and languages NCERT से हैं। सर, आपका बहुत बहुत खैर मकदम है।
बहुत बहुत शुक्रिया रेणु भट्ट साहब। बच्चों आपका भी इस्तकबाल है इस प्रोग्राम में। जी।
और सर से आपकी मुलाकात हो गई है और नज़्म आपको पता चल गई है Aik Aarzoo, इस पर हम बात करने वाले हैं इस सेशन में। और बच्चों, अगर आपके मन में कोई भी सवाल आए तो अपने सवालात से हमारे माहिर को ज़रूर आप रूबरू करवाएं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें ईमेल भी भेज सकते हैं। आप हमें कॉल करेंगे हमारे नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें मेल कर सकते हैं हमारे ईमेल एड्रेस पर जो है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. इन दिन दोनों ही तरीक़ों से आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपने सभी सवालात और अपनी सभी क्वेरीज आप हमारे विशेषज्ञ और माहिर के साथ साझा कर सकते हैं। तो सर, हम इस सेशन की शुरुआत करते हैं और जैसे हमने अपने सभी तलबा को बताया, बच्चों को बताया कि हम एक नज़्म पर चर्चा करने वाले हैं, बात करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि नज़्म क्या होती है, किसे कहते हैं?
अच्छा जी, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है जानना कि नज़्म किसे कहते हैं और नस्र किसे कहते हैं। हम जब किसी भी ज़बान के लिटरेचर को पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं दो तरह की चीज़ें होती हैं। एक वो जो नस्र के यानी प्रोज़ के फार्म में होती है उसको हम नस्र कहते हैं, और हर वो चीज़ जो प्रोज़ नहीं है, जो नस्र नहीं है, अगर वो कुछ लिखा हुआ तो वो नज़्म के फार्म में होता है। नज़्म का मतलब तो अगर हम देखें कि लुग़वी माने देखें तो उसका मतलब होता है तरतीब के, आराइश के, या कोई चीज़ मुनज़्ज़म सूरत में पेश की गई हो तो उसको नज़्म कहते हैं। जिस तरह से अगर हम एक धागे में माला को पिरोते हैं तो उसमें ख़ास नज़्म पैदा हो जाता है, उनमें खूबसूरती पैदा हो जाती है। इसी तरह नज़्म में अल्फाज को एक ख़ास तरतीब से लिखा जाता है तो वो इसलिए नज़्म हो जाती है। अब ऐसे तो देखें तो जो चीज़ नस्र नहीं है, हर वो कलाम नज़्म है। इसमें गज़ल भी, कसीदा भी, मरसिया भी, मसनवी, सभी तरह की नज़्म आ जाती हैं, यानी जो मंज़ूम कलाम हो। लेकिन नज़्म हम उसको कहते हैं कि बाकायदा जिसका कोई उन्वान होता है और जो एक तहरीक के तहत, एक ख़ास मकसद के तहत नज़्में लिखी गई, तो हर नज़्म का कोई ना कोई उन्वान होता है, उसको हम नज़्म कहते हैं। और नज़्म की आम तौर पर चार किस्में की गई हैं: पाबंद नज़्म, आज़ाद नज़्म, मुअर्रा नज़्म और नसरी नज़्म। पाबंद नज़्म उसे कहते हैं जो हर लिहाज से जिसमें शुरू से आखिर तक वज़न और काफ़िये की पाबंदी, रदीफ़ की वज़न और बहर की पाबंदी की गई हो। जिस फार्म भी नज़्म कही गई, चाहे वो मुसद्दस के फार्म में हो, मुखम्मस के फार्म में या किसी और शक्ल में हो, उसमें शुरू से आखिर तक जो है बहर और वज़न की पाबंदी की जाती है। आज़ाद नज़्म उसे कहते हैं जिसमें वज़न और बहर की पाबंदी तो होती है, लेकिन तमाम मिसरों के अरकान बराबर नहीं होते, बल्कि नज़मों के अरकान छोटे बड़े जो है कमी बेशी हो सकती है और इसकी वजह से मिसरे छोटे बड़े हो जाते हैं, लाइनें छोटी बड़ी हो जाती हैं। यहाँ बहर और वज़न की पाबंदी ज़रूरी, यहाँ भी ज़रूरी है, लेकिन अरकान की पाबंदी ज़रूरी नहीं है। नस्र की नज़्म की तीसरी किस्म है मुअर्रा नज़्म, यानी वो नज़्म जिसमें रदीफ़ की वज़न और बहर की पाबंदी तो हो, काफ़िये की पाबंदी ना हो, यानी इसको हम गैर मुकफ़्फ़ा भी कहते हैं या मुअर्रा नज़्म कहते हैं, जिसमें वज़न की पाबंदी, बहर की पाबंदी ज़रूरी होती है, लेकिन काफ़िये की पाबंदी ज़रूरी नहीं है। और तीसरी सूरत हाल ये थी। चौथी सूरत नज़्म की यह है कि नसरी नज़्म, यानी वो नज़्म जिसमें कोई वज़न और बहर की पाबंदी नहीं की जाती, बिल्कुल आज़ादाना तौर पे शायर अपने ख़यालात का, अपने जज्बात का, अपने महसूसात का जो कुछ भी वो सोचता है किसी चीज़ के बारे में, उसको वो उसी तरह पेश करता है। इसमें भी सतरें छोटी बड़ी होती हैं, लेकिन कोई बहर नहीं होती, न इसका कोई वज़न होता है, और इसका एक मजमूई तासुर, एक ख़ास तासुर की शक्ल में नज़्म का मजमूई तौर पर उभरता है और उस पर नज़्म ख़त्म हो जाती है। और इसमें कैफ़ियत का होना ज़रूरी है, अगर इसमें कैफ़ियत नहीं है तो ज़ाहिर सी बात है कि नसरी नज़्म की कोई अहमियत नहीं हो सकती। तो ये तो नज़्म की बात होगी। अब इकबाल के हवाले से अगर हम देखें तो इस नज़्म को लिखने वाले उर्दू के बहुत अहम शायर अल्लामा इकबाल हैं, या जिनको हम सर मोहम्मद इकबाल कहते हैं या मोहम्मद इकबाल कहते हैं या अल्लामा मोहम्मद इकबाल कहते हैं, तो मुख्तलिफ़ नामों से उनको पुकारा जाता है। अल्लामा इकबाल की पैदाइश सत्रह सौ सतहत्तर में हुई थी और उस वक्त ये सियालकोट में पंजाब में पैदा हुए थे। ज़ाहिर सी बात है कि यहाँ पर बहुत तफसील से उनके बारे में नहीं बता सकते, क्योंकि पहले दो तीन प्रोग्राम में अल्लामा इकबाल के हालात ज़िंदगी पे तफसीली गुफ्तगू हो चुकी है। तो यहाँ पर उनको अगर हम देखते हैं तो ख़ास तौर पर कुछ ख़ास बातों को लेते हैं कि उनके वालिद शेख नूर मोहम्मद थे, तसव्वुफ़ की तरफ माइल थे, उसमें उनका बहुत बड़ा हाथ है उनकी तरबियत में। इकबाल की वालिदा की भी बहुत बड़ा हाथ है और इकबाल को जो कुछ मिला वो अपने वालिद से मिला, और फिर उन्होंने इस्लाम का बिलखुसूस कलाम पाक यानी कुरान शरीफ का बहुत गहराई से मुताला किया था। उस मुताले के बाद जो कुछ उन्हें हासिल हुआ, उन्होंने अपने कलाम में बाकायदा एक जो है फ़लसफ़े के तौर पर उसको पेश किया है। ये यूरोप में जब वो गए उन्नीस सौ पाँच में जो यूरोप भी गए तो उसके पहले उनके यहाँ ख़यालात जो हैं, उनके यहाँ जो नज़में वो हुब्बुल वतनी पे बहुत हैं। बच्चों के लिए उन्होंने बहुत सारी नज़में लिखी, बहुत अखलाकी अक़दार पर मबनी है वो, उनकी नसीहत आमेज़ नज़में है, और उसमें अपने एक पैगाम को वो भेज देना चाहते हैं। उस पैगाम के हवाले से ये बात की उन्होंने जो है। <clears throat> तो इस तरह हम देखते हैं कि वो अब यहाँ ज़्यादा हम इकबाल पे बात ना करके हम सीधे नज़्म पर आएंगे। इकबाल ने इब्तदाई कलाम बच्चों की शायरी पर बहुत तवज्जो दी है और ग्यारह नज़में हैं उनको सब के सब वो बांग दरा में शामिल है। हिकायती नज़में बहुत हैं और तर्जुमा शुदा हैं। इन नज़मों को कहने पेश करने का मकसद ये था कि इनको जो बच्चों की के ज़्यादातर वो अदब के हवाले से सीखते हैं, उनमें जो वैल्यूज़ आती हैं वो अदब के हवाले से आती हैं। तो अदब में ऐसी चीज़ें दी जाएँ जो बच्चों की ज़िंदगी में कारामद भी हो सके, वो उससे कुछ सीख भी सकें, उनमें वैल्यूज़ इनकलकेट हो सकें और जाकर आगे जाकर वो उससे अपनी ज़िंदगी में उसको बेहतर से बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सकें। जो तो इस तरह से उनकी ज़िंदगी पे तो बहुत कुछ लिखा गया है और कहा जा सकता है यहाँ भी, लेकिन सब इस पे सबसे पहले हम आ जाते हैं कि उनके फ़न पे भी देखते हैं कि उनका फ़न, उन्होंने अपने कलाम में मुकालमे पर बहुत दिया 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 ज़ोर दिया है, यानी डायलाग पे किसी भी मौज़ू को, जैसे एक मकड़ा और मक्खी है, इसी तरह के नज़्म है एक गाय और बकरी है, और <clears throat> इस तरह से तो जानदारों से भी मुकालमा कराया है, इंसानों के इंसानों से कराया है, इंसानों का जानदारों से कराया है, और यहाँ तक कि जो है उनके यहाँ ख़ुद कलामी भी बहुत का हमेशा, यानी ख़ुद से भी बात करते हैं। और उनके यहाँ एक शायरी की तीसरी आवाज़, यानी जो कुछ वो कहना चाहते हैं उसको मुअस्सिर ढंग से पेश करना चाहते हैं तो अपनी तरफ से ना कह के बराह रास्त यानी डायरेक्ट ना कहकर वो बिलवास्ता तौर पर कहने की कोशिश करते हैं और कोई ना कोई ऐसा किरदार लेते हैं जो उस किरदार के हवाले से अपनी बात को ज़्यादा मुअस्सिर अंदाज़ में पेश कर सकते हैं। तो उनके यहाँ शायरी की तीसरी आवाज़ की भी बड़ी अहमियत है, वो बहुत इससे काम लिया उन्होंने। अब बच्चों के लिए जो नज़्में उन्होंने आमतौर पर लिए है तो बच्चे की हमदर्दी है, तो बच्चे की दुआ, हमदर्दी, परिंदे की फरियाद, तराने हिंदी, एक पहाड़ और गिलहरी, एक गाय और बकरी, शहद की मक्खी, जुगनू वगैरह, ये हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत देना शिवाला वगैरह जो है, ये सब नज़में उनकी बहुत अहम है। और उनका जो <clears throat> कुल्लियात मिलता है इकबाल का, उसमें कुल्लियात इकबाल में चार मजमूए शामिल है, बांग दरा है, बाल जिब्रील, ज़रब कलीम और अरमुगान हिजाज़। इसके अलावा उन्होंने फ़ारसी में में भी बहुत कुछ लिखा है, बल्कि शुरुआत फ़ारसी से ही की थी, बाद में वो उर्दू की तरफ आए। तो फ़ारसी में जो कुछ लिखा है वो असरार ख़ुदी, रमूज़ बेखुदी और पयाम मशरिक़, ये तीन उनकी ये तसानीफ़ फ़ारसी में भी हैं। अब आइए कि इस नज़्म का तसव्वुर ये देखते हैं कि यह जो आर, Aik Aarzoo जो हमारे पेश नज़र आज जिस नज़्म हम बात कर रहे हैं, यह नज़्म तकरीबन उन्नीस सौ चार के आसपास लिखी गई है। उस वक्त अल्लामा इकबाल ने यूरोप का सफ़र नहीं किया था, बल्कि तैयारी थी, उन्नीस सौ पाँच में गए थे। उसके पहले जैसा कि ज़िक्र आया कि उनके यहाँ हुब्बुल वतनी पे बहुत नज़में की लिखी, बच्चों के लिए बहुत सारी नज़में लिखी, और उनके यहाँ ख़ास तौर से हमारे इर्द गिर्द का जो माहौल है, इस दुनिया में जो कुछ नेचुरल चीज़ें हैं, पहाड़ है, कोहसार है, नदी है, बाग है, चमन है, उन चीज़ों से उन्होंने बहुत काम लिया है। तो ये नज़्म जो है ख़ास तौर से मंज़र निगारी इसमें बहुत अच्छी पेश की गई है। जिस नज़्म में, Aik Aarzoo में मंज़र निगारी का मतलब ये कि हमारे आसपास का जो मंज़र है उसको किस तरह पेश किया जाए, उससे हम कहाँ कहाँ अपनी बात को हमारे कहने के लिए, बात को कहने के लिए उनसे हम किस तरह से मदद ले सकते हैं। तो अल्लामा इक़बाल का यह ख़ास अंदाज़ रहा है और उस ख़ास अंदाज़ को किस तरह बहुत दिलचस्प पैराए में पेश किया है। तो आइए सबसे पहले हम इस नज़्म को पढ़ कर देखते हैं। आ, किसी भी मतन को जब तक सही तरीके से पढ़ा नहीं जाएगा, चाहे वो नस्र में हो, प्रोज़ में हो या पोएम की शक्ल में हो, पोइट्री की शक्ल में हो, तो जब तक हम उसको सही तरीके से नहीं पढ़ेंगे उस वक्त हम उसको आसानी से उसको समझ नहीं सकते, तफ़हीम उसकी नहीं हो सकती। तो इस नज़्म को पढ़ना भी एक कमाल है। तो तालिब इल्मों से हमारी गुजारिश है कि उन्होंने ख़ुद जब भी पढ़ें तन्हा तौर पर तो इसको बहुत गौर से पढ़ें और इस वक्त जो इसकी क़राअत की जा रही है, इसको रिसाइट किया जा रहा है आपके सामने, तो उसको भी आप गौर से सुनने की कोशिश करें। इस नज़्म का उन्वान Aik Aarzoo है। नज़्म कुछ इस तरह से शुरू होती है कि दुनिया की महफ़िलों से उकता गया हूँ या रब, क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो। शोरिश से भागता हूँ दिल ढूंढता है मेरा, ऐसा सुकूत जिस पर तकरीर भी फ़िदा हो। मरता हूँ खामोशी पर ये आरज़ू है मेरी, दामन में को हो के एक छोटा सा झोपड़ा हो। आज़ाद फ़िक्र से हूँ उज़लत में दिन गुजारूँ, दुनिया के गम का दिल से कांटा निकल गया हो। लज्जत सरोद की हो चिड़ियों के चहचहों में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो। गुल की कली चिटक कर पैगाम दे दे किसी का, सागर ज़रा सा गोया मुझको जहाँ नुमा हो। हो हाथ का सिराना सब्ज़ा का हो बिछौना, शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हो। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो। सब बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो। हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नज़ारा, पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर फिर की झाड़ियों में पानी चमक रहा हो। पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल के टहनी, जैसे हसीन कोई आईना देखता हो। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो। रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस दम, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। बिजली चमक के उनको कुटिया मेरी दिखा दे, जब आसमां पे हर सू बादल घिरा हुआ हो। पिछले पहर की कोयल वो सुबह की मुअज़्ज़िन, मैं उसका हम नवा हूँ वो मेरी हम नवा हो। कानों पे हो न मेरे दैरो हरम का ऐसा, रोज़न ही झोपड़ी का मुझको सहर नुमा हो।
इस खामोशी में जाएँ इतने बुलंद नाले, तारों के काफ़िले को मेरी सदा दरा हो, हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। नज़्म यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। एक तवील नज़्म है और इसमें कुल तकरीबन बीस अशार हैं। बीस अशार की नज़्म में आपने ख़ुद सुना कि इस किस तरह से इसमें मंज़र निगारी पेश की गई है, इसकी जो माजरा साज़ी की गई है नज़्म की किस तरह अपनी इर्द गिर्द के माहौल से की गई है, उसको देखिए। तो एक बार फिर इसको आइए एक एक मिसरे को हम लेकर चलें। तो एक आरज़ू हमारी इंसान के दिलों में, ज़ाहिर सी बात है कि सभी के दिलों में कोई ना कोई आरज़ू होती है, ख्वाहिश होती है और वो अपने इर्द अपनी दुनिया को, अपनी ज़ात को, अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करता है। यह सभी का जो है, है मामला है, सिर्फ इकबाल का नहीं, सभी का मामला है। हम भी सोचते हैं काश ऐसा होता, काश ऐसा होता, काश ऐसा हो जाए, हम ये कर लेते, वो कर लेते। तो एक आरज़ू जो है वो हमेशा इंसान की पनपनी रह पनपती रहती है जो है। तो तो यहाँ भी वही है बात कि कि और दुनिया तो ये दुनिया की महफ़िलों से उकता गया हूँ यार, यानी इस उकता हम किसी चीज़ से उसी वक्त उकताते हैं, घबराते हैं, परेशान हो जाते हैं कि जब हमारे अंदर एक कश्मकश शुरू हो जाती है, एक जो है हैजानी कैफियत पैदा होती है, यानी जो कुछ हमारे सामने माहौल है, जो कुछ हो रहा है वो हमें बेचैन कर रहा है, उससे हमें सुकून नहीं मिल रहा है। अब सुकून कैसे मिलता हो तो उस कश्मकश का क्या है, तो उसी वक्त उसके दिल में कोई एक आरज़ू जन्म लेती है, पनपती है और कहीं ना कहीं वो सुकून की तलाश में रहता है। तो कहते हैं कि जब हमारे अंदर एक कश्मकश शुरू हुई तो उसमें उकता हमारा दिल उकता गया है। क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो, लुत्फ़ कहते हैं मज़ा को, मेहरबानी को, यानी जब अंजुमन का आप कोई लुत्फ़ नहीं, जब दिल ही बुझ गया हो, इसलिए कि दुनिया के सारे मामलात की रौनक जो है वो दिल की वजह से, अगर आपका दिल मुर्दा हो जाए तो आपके सामने कितना भी अच्छा माहौल हो, कितनी बेहतरीन चीज़ें हो, खूबसूरत चीज़ें हों, वो आपको रास नहीं आएगी, बल्कि उससे आप देख के घबराएंगे। तो वही कहते हैं क्या लुत्फ़ अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो, और शोरिश से भागता हूँ दिल ढोकता है मेरा। शोरिश कहते हैं हंगामे को, जहाँ बहुत ज़्यादा शोरगुल हो रहा है, भीड़ भाड़ है, अब उससे मैं भागता हूँ। दिल ढोकता है मेरा ऐसा सुकूत जिस पर तकदीर भी फ़िदा हो। सुकूत कहते हैं खामोशी को, सुकून को। तो और फिर इसमें दूसरी मिसरे में आया जिस पर तकरीर भी फ़िदा हो। एक सुकूत यानी खामोशी सुकून, और दूसरी और दूसरा लफ्ज़ है तकरीर, यानी कहीं पे कोई बातचीत हो रही हो, कोई आपस में एडजस्ट कर रहा हो किसी को, तो दोनों में लफ्ज़ों में एक मुतज़ाद कैफियत है, एंटोनिम्स है दोनों। तो यहाँ पर उन्होंने मुहावरों से भी काम लिया इस नज़्म में, मुतज़ाद कैफियत से भी काम लिया है, तशबीह इस्तिआरे से भी काम लिया है। इसी तरह मरता हूँ खामोशी पे मरता हूँ खामोशी पर ये आरज़ू है मेरी, दामन में कोह के एक छोटा सा झोपड़ा हूँ। कोह कहते हैं पहाड़ को और दामन कहते हैं निचला हिस्सा जो है। दामन आमतौर पे जो है कुर्ते का भी होता है, जो हम लिबास पहनते हैं उसका भी दामन होता है, लेकिन यहाँ कोह का दामन यानी वो पहाड़ के नीचे की जो तराई होती है वहाँ की जो होता है, तो वहाँ शायर की आरज़ू है कि हम दुनिया की महफ़िलों से उकताए गए हैं, अब कहीं दूर चल के जो है एक ऐसा झोपड़ा हो जहाँ जिस तरह के ना कोई सुकून तकरीर हो, ना कोई कुछ हो और कोई ना कोई उकताहट हो, कोई परेशानी नहीं हो, बल्कि सुकून ही सुकून हो। लज्जत सरोद की जो चिड़ियों के चहचहों में, आज नहीं इसके पहले आज़ाद फ़िक्र से हूँ उज़लत में दिन गुजारो। अब दुनिया के अफकार से यानी दुनिया की फ़िक्रों से मैं आज़ाद हो जाऊँ, और उज़लत कहते हैं तन्हाई को, उज़लत में दिन गुजारूँ। अब मैं तन्हाई में दिन गुजारूँ, अब लोगों से मिलना जुलना मुझे अच्छा नहीं लगता जो है, तो अब मैं अब तन्हाई में गुजारना चाहता हूँ। दुनिया के गम का दिल से कांटा निकल गया हो, और कांटा निकलना दिल से जब आपको परेशानी बहुत होती है और उसके बाद जब आपको सुकून मिलता है तो कहते हैं भैया परेशानी दूर हो गई, दिल में जो कांटा था वो निकल गया है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ भी मुहावरे का इस्तेमाल हुआ है। लज्जत सरोद की हो चिड़ियों के चहचहों में, चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा बज रहा हो। सरोद कहते हैं गाने को, नगमा को। लज्जत सरोद यानी गाने की सरोद हो, लज्जत मिले किस चीज़ में, चिड़ियों के चहचहों में। जो चिड़ियाँ आपस में चहचहाती हैं तो उनका चहचहाना भी जो है एक बहुत अच्छा लगता है। तो कहता हूँ चिड़ियों की जो चहचहाहट चहचहाहट होगी वहाँ पे कोह के दामन में, तो वहाँ जब चिड़िया चहचहाएँ तो उसमें एक गाने और नगमगी की कैफियत पैदा होगी, मुझे उसमें जो लज्जत मिलेगी वो वो मुझे मज़ा देगी।
हम्म।
चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो, जो चश्मा कहते हैं आबशार को, झरने को, तो जब चश्मा जब ऊपर से नीचे आता है, पानी गिरता है तो आवाज़ आती है, जो कहते हैं उसको जो बाजा बाजा बजने से ताबीर किया है, तो कहते हैं चश्मे की शोरिशों में बाजा सा बज रहा हो, यानी उससे भी वो लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहता है। इस नज़्म में ख़ास खूबी यह है कि इकबाल ने बहुत ज़्यादा यहाँ इमेजरी से काम लिया है, पैकर से काम लिया, बहुत सारे पैकर खल्क किए हैं। जैसे चश्मे की शोर में बाजा सा बज रहा हो। अब ये अगला शेर और देखिए, गुल की कली चिटक कर पैगाम दे किसी का, यानी कली कहते हैं जो अभी फूल नहीं बनी है उसको कली कहते हैं। जब वो फूल बन जाती है तो चिटकती है, उसके बाद एक आवाज़ आती है, तो कहते हैं गुल की कली छिटक कर पैगाम दे किसी का। वो पैगाम क्या है, मैसेज क्या है, सागर ज़रा सा गोया मुझको जहाँ नमा हो। अब देखिए यहाँ पर उसने इस इस्तियारा से काम लिया, यानी कली को उसने क्या कहा, मेटाफर कहा। मेटाफर की चीज़ का उसको सागर कहा, यानी वो जिस चीज़ में शराब पिया जाता है, कोई भी शरबत पिया जाता है उसे सागर कहते हैं। तो उसको क्या कहा शायर ने, उस कली से ताबीर किया है कि ऐसे ही कली हो, और सागर ज़रा सा गोया मुझको जहाँ नुमा हो, जहाँ नुमा जिसमें दुनिया की चीज़ों को मैं देख सकूँ। यहाँ पे शायर ने तलमीह से भी काम लिया है। तलमीह उस शेर को कहते हैं जिसमें कोई तारीख़ी वाक़या या कोई और इस तरह के बात की जाए जिसका क्योंकि कोई ना कोई तारीख़ रही हो तो उसको तलमीह कहते हैं।
तो ईरान में एक बादशाह था जमशेद नाम का, तो उसका कहते हैं कि उसके पास एक ऐसा सागर था, एक ऐसा प्याला था जिसमें वो शराब पीता था तो उसकी पूरी दुनिया का मंज़र उसे नज़र आता था। ये ख़याली चीज़ है कि जो भी हो, लेकिन तो कहते हैं कि मुझे वही चीज़ वो जहानुमा मुझसे कहाँ मिल सकता है, वो एक कली में मिल सकता है। उसके जब कली खिलेगी, फूल बनेगी, तो वो कली मेरे लिए एक ऐसा सागर होगा जिसमें मैं अपनी दुनिया भर की खुशियों को जहाँ हासिल कर सकता हूँ, देख सकता हूँ। हो हाथ का सिरौन सिरहाना सब्ज़ा का हो बिछौना। अब देखिए हाथ का सिराना और सब्ज़ा के बिछौना, सब्ज़ा कहते हैं हरियाली को, घास को। आप कहीं जाएँ जो घूमने तो पार्क वगैरह में देखिए तो हरियाली जो कहते हैं उसको शायर ने कहा कि मेरा बिछौना क्या होगा, वो सब्ज़ा उसी पर मैं लेटूँ और अपने हाथ का सिरहाना बना लूँ, अपने हाथ को सर के नीचे रख के सो जाऊँ। शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हूँ। जलवत कहते हैं महफिल को, बज़्म को, और खलवत कहते हैं तन्हाई को। तो यहाँ पे दो एंटोनिम्स इस्तेमाल की है, दोनों एक दूसरे की ज़िद है, जलवत और खलवत।
हम्म।
शर्माए जिससे जलवत खलवत में वो अदा हो, यानी मैं जब तन्हाई में बैठूँ तो मेरे अंदर वो चीज़ें आ जाए, पैदा हो कि उससे कोई महफिल जो हो वो भी शर्मा जाए। शर्माने का मतलब कि उसकी हैसियत वहाँ पर कम हो जाए। इसलिए जब आदमी तन्हा होता है और उसके पास अच्छे अफकार होते हैं, अच्छे ख़याल होते हैं, तो अपनी एक तन्हाई में भी एक दुनिया गौर फ़िक्र की आबाद कर लेता है, सोचता रहता है, तो वो तन्हाई उसको रास आती है, महफिल उस वक्त रास नहीं आती। तो यहाँ उसी तरफ इशारा है कि खलवत में वो अदा हो जाए कि जिससे जलवत भी शर्मा जाए, यानी उसकी भी कोई हैसियत न रह जाए, वो भी शर्मिंदा हो जाए मेरी तन्हाई को देख कर। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल। मानूस माजूर बात है, उसके फैमिलियर हो जाए, उससे पहचान जाए। मानूस इस कदर हो सूरत से मेरी बुलबुल, नन्हे से दिल में उसके खटका न कुछ मेरा हो। आमतौर पर एक फितरत है कि जब आप किसी चीज़ को, चिड़िया को पकड़ने चाहो तो उड़ जाती है, भागती है, कोई नहीं कोशिश करती है, कोई वो बुलबुल हो या गौरैया हो या कोई और चिड़िया, वो आप उसको, लेकिन कहते हैं कि मैं, मेरी ये भी आरज़ू है कि वहाँ जो बुलबुल होंगे मेरे इर्द गिर्द जो है, जहाँ मेरा झोपड़ा होगा, वो उस बुलबुल से मेरी इतनी हम दोस्ती हो जाए, इतना मैं मानूस हो जाऊँ कि जब वो मेरी सूरत देखे तो उसको कोई खटका ना हो मुझसे, मुझसे वो कोई दुश्मन, वो क्या कहते हैं, कोई एक खटका ना हो, कोई परेशानी ना हो, कोई डर ना लगे उसको कि ये मुझे नुकसान पहुँचाएँगे।
जी।
और फिर सब बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों। सब बांधना मतलब कतार में लगना। आप देखते हो कि दरिया के किनारे कहीं भी जो है बूटा कहते हैं उस छोटे दरख्तों पौधे को जिसमें फूल लगे होते हैं और खुशनुमा होते हैं, मुख्तलिफ़ तरह के जो है हर तरह क्यारी में लगे होते हैं, तो उसको सब बांधे दोनों जानिब बूटे हरे हरे हों, नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा हो।
हम्म।
अब जहाँ नदी होगी अगर उसको दोनों जानिब बूटे हैं पेड़ हैं तो उसको जब तस्वीर उसकी पानी में नज़र आती है तो नदी का साफ पानी तस्वीर ले रहा तो गोया ऐसा लगता है कि उसकी फ़ोटोग्राफी हो रही है उन तस्वीरों की, बूटों की, जो दोनों जानिब खड़े हुए हैं कतार बां कतार दर दर कतार, तो ऐसा लगता है कि नदी में जो उनका अक्स नज़र आता है तो शायर ये कहना चाहता है कि वो पानी उनकी तस्वीरें ले रहा है। यहाँ पर उसने तालील से काम लिया है। पानी में तस्वीर तो ख़ुद ब खुद नज़र आ रही है, लेकिन पानी की तस, को तस्वीर लेने से कहा कि वो उसको एक खूबसूरत वजह पैदा कर दी है। हो हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नज़ारा। कोहसार का मतलब वही पहाड़ी का सिलसिला जो है पहाड़ों का। हो दिल फरेब, दिल फरेब माने अच्छा लगने वाला, दिल को धोखा देने वाला, ऐसी चीज़ जिससे दिल भी धोखा खा जाए, यानी कहने की मुराद यहाँ दिलचस्प। हो दिल फरेब ऐसा कोहसार का नज़ारा, पानी भी मौज बन पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता। अब देखिए यहाँ भी पैकर तराशी, इमेजरी, पानी के तो मौज तो उसका कायदा कि वो तो पानी तो यूँ बहता रहता है, चलती रहती है मौज, इधर से आई इधर से जाए, चलती रहती है, उभरती है फिर नीचे। तो पानी की वो मौज जो है, तो अब यहाँ शायर ने इमेजरी से भी काम लिया है और उसको हुस्न तालील भी पैदा की यहाँ पर कि पानी भी मौज बनकर उठ उठ के देखता हो, जब ऐसा कोहसार का नज़ारा हो। आगोश में ज़मीं की सोया हुआ हो सब्ज़ा, फिर फिर के झाड़ियों में पानी चमक रहा हो और पानी को छू रही हो झुक झुक के गुल की टहनी, जैसे हसीन कोई आईना देखता हो। यहाँ भी देखिए पैकर भी है और यहाँ भी वो एक इल्लत बयान की है खूबसूरत कि झाड़ी जो होती है वो तो ख़ुद ब खुद पानी की तरफ जो हवा चलती है तो कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। तो शायर ने उसको कहा कि गोया वो अपना अक्स जो है पानी में देख रहा हो, आईना वो है कहा उसके। मेहंदी लगाए सूरज जब शाम की दुल्हन को, सुर्खी लिए सुनहरी हर फूल की कबा हो। तो इस तरह इसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे अभी अशार रह गए हैं। यहाँ तेरह अशार तक यानी बीस अशार तक तो बड़ी अच्छी मंजर निगारी की गई हैं और शायर इसमें अपने जज्बात के जो इजहार किया है वो इनफरादी तौर पे कर रहा है। लेकिन जब शायर के मतलब ये सिर्फ नहीं है कि उसकी अपनी ज़ात से तक महदूद है, बल्कि उसने अपनी ज़ात के हवाले से इसमें एक इज्तिमाइयत पैदा करने की कोशिश की है।
हम्म।
और उसको जब हम आगे तेरह अशार के बाद जब हम आगे आते हैं तो उस वक्त ये पता चलता है कि रातों को चलने वाले रह जाएं थक के जिस दम, उम्मीद उनकी मेरा टूटा हुआ दिया हो। जब हम कहीं रात में सफ़र करते हैं, कोई सूरत नज़र नहीं आती, अंधेरा होता है, तो जहाँ हमारा उसका ये कहना है कि जहाँ हमारा झोपड़ा है उसमें जो चिराग जल रहा है, दिया जलेगा, तो उनके लिए एक उम्मीद की किरण होगी, यहाँ तो कोई रह रहा है, ये हमारी मदद कर सकते हैं, यहाँ से रोशनी मिल सकती है।
हम्म।
तो ये रोशनी मिलना शायर ने अपने उस पैगाम के लिए कहा है कि मेरे अंदर जो पैगाम है जो मैं लोगों को देना चाहता हूँ, शायद इसकी वजह से कोई यहाँ तक आए और उसको हाँ, तो उसके बाद फिर उसने जो है पाँच छः अशार में उसकी ये बात की है। और आखिर में उन्होंने देखी यहाँ पर इमेजरी जो है वो बहुत अच्छी हुई सभी में, आप देखते रहें। और फिर इस खामोशी में जाएँ इतने आखिरी आखिरी शेर से पहले का शेर है, इस खामोशी में जाएँ इतने बुलंद नाले, तारों के काफ़िले को मेरी सदा डरा हूँ।
तो ये कहते हैं कि मैं इस खामोशी में जहाँ मैं सुकून की तलाश में तलाश में हूँ, सुकून की तलाश में हूँ, इस खामोशी में मेरे नाले इतने बुलंद चले जाएँ कि तारों का काफ़िला, तारों का काफ़िला कहाँ, जहाँ बहुत से तारे मौजूद हों, गोया जहाँ ज़मीन पे हम बात कर रहे हैं, लेकिन ये इतने बुलंद नाले जाएँ कि वहाँ तारों तक यानी आसमान तक मेरी बात पहुँच जाए। यानी काफ़िला जब आम तौर पर चलता है तो वहाँ घंटे की आवाज़ बजती है, जो आवाज़ होती है कि ताकि अगर कोई काफ़िलों को लोग इधर उधर हों तो उसमें आके शामिल हो जाए काफ़िला कूच करने वाला। तो उसको कहते हैं कि मेरी आवाज़ जो है उस काफ़िले के लिए एक घंटे साबित हो जाए कि मेरी आवाज़ वहाँ तक पहुँच जाए। अब आखिरी शेर में वो अपना पैगाम दिया है कि हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दें।
जी।
यहाँ पर शायर जो अपनी बात कह रहा है कि इज्तिमाइयत, उसमें जो अपनी बात की कोई यहाँ पर जाहिर हो रही है कि अभी तो शायर ने अपने दिल के फफूले फोड़े हैं, अपनी बात कही, जो कुछ वो जैसा महसूस करते हैं उसको कहा है, हर दर्दमंद दिल को रोना मेरा रुला दे, बेहोश जो पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे। और जो कुछ मैंने महसूस किया है, जो कुछ इसमें हमने पेश किया है, बेहोश का मतलब ये नहीं जिसको होश नहीं है, बल्कि जो गफलत में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अपने ज़िंदगी का कोई मकसद समझ नहीं पा रहे हैं, शायद उसको कोई ना कोई पैगाम मेरी इस नज़्म से उनको मिल जाए।
जी।
तो इसमें देखते हैं कि इस
सर वक्त हमारे पास बहुत कम जी।
हाँ नहीं बात खत्म। देखिए, इस नज़्म के ज़रिए इकबाल ने इंसान को कुछ कर गुजरने के लिए आमादा करना चाहा है। इस मकसद का इजहार नज़्म के आखिरी शेर में देखने को मिलता है, यानी Aik Aarzoo मुख्तलिफ़ करवट को पहलू बदलती हुई किस तरह अपना सफ़र पूरा करती है और आखिर में बामकसद पैगाम पर ख़त्म होती है। यानी इनफिरादियत अपनी या अपनी ज़ात से जो आरज़ू शुरू हुई थी होती है, उसका ख़ात्मा इज्तिमाइयत पर होता है। इसमें मकसद और पैगाम का आफाकी तसव्वुर है, यानी इकबाल ने जो कुछ महसूस किया वो चाहते हैं कि मेरे पैगाम वो बात सिर्फ लोगों तक एक मुझ तक ना महदूद हो, बल्कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और लोगों को जो मेरी आरज़ू है वही आरज़ू दूसरे लोगों के भी बन जाए, वो एक बामकसद गुजार गुजार ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो जाए जो है।
जी। तो हम नवी जमात के तलबा के लिए ये नज़्म लेकर आए, Aik Aarzoo, इकबाल साहब की लिखी हुई बेहतरीन नज़्म और बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारे माहिर ने आप सभी के साथ इसे साझा किया, आप सभी को अच्छे से बताया नाज़रीन। और अभी वक्त हमें बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा है कि इस सेशन को हम आगे बढ़ाएं। हम अपने माहिर सर आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे नवी जमात के तलबा के लिए इतनी अच्छी और बेहतरीन नज़्म लेकर आए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर।
बहुत आपका भी शुक्रिया बच्चों, आपका भी शुक्रिया बेटा।
और व्यूवर्स, अब समय एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहे हैं हम, लेकिन आप बने रहिए PMeVIDYA चैनल्स पर, क्योंकि ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन सेशन के साथ हम हाजिर होंगे, जो कि साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है। टॉपिक है स्ट्रक्चर्स ऑफ एटम पार्ट वन।